Welcome to my channel learn with study. दोस्तों, this is the 70 days complete math course की सीरीज चल रही है। चाहे आप ssc cgl की प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे CPO की, चाहे bank PO की, चाहे CHSL की, सारे लोगों के लिए ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऑलरेडी मैं पार्ट 1 से लेके पार्ट 10 तक अपलोड कर चुका हूं। जो लोग नहीं देखे इसकी प्लेलिस्ट मैं बनाया हूं, जाके देख सकते हैं। मैं आपको प्री और मेंस दोनों लेवल के क्वेश्चन को कंप्लीट कर रहा हूं ताकि आपसे कोई भी क्वेश्चन कॉन्सेप्ट पर्पज से पढ़ने की दोबारा जरूरत ना पड़े। क्वेश्चन का फॉर्मेट बाइलिंगुअल है ताकि आपको, चाहे आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं चाहे इंग्लिश मीडियम के, दोनों के लिए ही बेनिफिट है। 70 डेज की कंप्लीट कोर्स सीरीज में आपको 9 टॉपिक ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं। Percentage, profit and loss, discount, ratio and proportion, partnership, time and work, pipe and cistern, alligation and mixture. तो ये जो 9 टॉपिक हैं ऑलरेडी हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। जो करंटली गोइंग ऑन टॉपिक है time, speed and distance, और इसका ये जो है पार्ट 11 सेशन है। ठीक है, तो पार्ट 10 1 से लेके 10 तक ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुका हूँ। जो लोग नहीं देखे हैं ऑलरेडी देख लें ताकि उनको बेनिफिट मिल सके। डेली आपको 5 वीडियो मिल रही है। इस तरह से 70 × 5 350 प्लस वीडियो में आपका पूरा का पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। मैं 3 से 4 दिन तक वीडियो नहीं दे पा रहा था क्योंकि मेरा खुद का एग्जाम था, उसकी प्रिपरेशन में लगा हुआ था, इसीलिए मैं थोड़ा सा रिवीजन, क्विक रिवीजन करना था, इसीलिए मैं नहीं दे पा रहा था आपको वीडियो। फिर आज से आपको फिर से रेगुलर हो जाएगा और आपका कोर्स 70 डेज मैंने स्टार्ट किया था 15 अप्रैल से, और 70 डेज होता है 24 जुलाई को, और 24 जुलाई तक आपका पूरा का पूरा कोर्स फिनिश हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है। ठीक है, इस तरह से आप भी इस कोर्स का हिस्सा बनना चाहते हैं तो 200 रुपये पे करके आप कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। पेटीएम के थ्रू पे कर सकते हो, तेज ऐप्स के थ्रू पे कर सकते हो, SBI का अकाउंट नंबर दिया हो इसके थ्रू भी पे कर सकते हो। उसके बाद आपको कैसे जुड़ना है, उसके बाद आपको स्क्रीनशॉट इस व्हाट्सएप नंबर पे सेंड करना है। उसके बाद मैं क्या करूँगा, आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दूंगा जहाँ पे आपको डेली 5 वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ उसकी लिंक। सेकेंड, आपको PDF मिल रहा है बाइलिंगुअल, जो मैं क्लास में क्वेश्चन करा रहा हूँ, और जो जैसे 9 टॉपिक कंप्लीट हो चुके हैं आप उसको भी एक्सेस कर सकते हो, जब मर्जी आप उसको देख सकते हो, वहाँ पे आपको लिंक अवेलेबल है। थर्ड, आपको PDF practice के लिए भी मिल रहा है, और फोर्थ, आपको डाउट सेशन भी बना हुआ है ताकि आप अपने डाउट को भी क्लियर कर सको। जैसे क्वेश्चन नहीं आता आप सेंड कर सकते हो, वहाँ पे ऑलरेडी लोग 100 प्लस लोग ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। ये है टाइप 11। टाइप 11 में भी हम देखेंगे कुछ प्री और कुछ मेंस के क्वेश्चन, और सारे क्वेश्चन आसान हैं, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। लेकिन क्वेश्चन को देख के घबराना नहीं है, और क्वेश्चन को बता रहा हूँ, देखने में लगता है क्वेश्चन टफ है बट क्वेश्चन आसान होता है। देखो क्वेश्चन क्या कर रहा है, ये भी आपको प्री एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन कर रहा है कि a person is moving with speed of 6 kilometre per hour. कोई एक पर्सन है, रन कर रहा है, मूव कर रहा है 6 किलोमीटर प्रति घंटा।
A truck coming from behind cross him, उसके पीछे से एक ट्रक आ रही है, उसको क्या कर रही है, क्रॉस कर रही है। Person can see the truck for 2 minute, person क्या कर रहा है, 2 मिनट तक उस ट्रक को देख सकता है। Now the distance between the truck and person is क्या है, 1200 मीटर। तो उसके बाद देखने के बाद उस पर्सन की 2 मिनट तक तो देख सकता है, उसके बाद नाउ अब distance between truck and person, truck और पर्सन के बीच का distance कितना हो जाता है, 1200 मीटर है। Find speed of the truck, तो स्पीड ज्ञात करें, ट्रक की स्पीड क्या होती है। ऐसे क्वेश्चन को हम 2-3 मेथड यूज करेंगे, आपको जो मेथड सुटेबल लगे वो चीज आप यूज कर लेना। क्वेश्चन देखो क्या कर रहा है, एक व्यक्ति 6 घंटे की चाल से चल रहा है, उसके पीछे आता हुआ एक ट्रक उसे पार करता है। वह व्यक्ति उस ट्रक को 2 मिनट तक देख सकता है और अब ट्रक और व्यक्ति के बीच की दूरी 1200 मीटर हो जाती है। तो उस ट्रक की चाल ज्ञात करें। ये भी प्री एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखो कैसे क्वेश्चन, मान लेते हैं हमारे पास क्या है, व्यक्ति है, ठीक है। दूसरा क्या है, उसके पीछे से क्या आ रही है, एक ट्रक आ रही है। इसके पीछे से क्या आ रहा है, एक ट्रक आ रहा है। लो जी ट्रक आ रहा है। अब ध्यान से देखिएगा, मान लेते हैं इस पार्टिकुलर टाइम पे क्या कर रहा है, पीछे से आता हुआ ट्रक उसको क्रॉस कर रहा है। ट्रक की स्पीड नहीं दी हुई भी, लेकिन पर्सन की स्पीड दी हुई है। जो पर्सन है वो 6 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से क्या कर रहा है, चल रहा है। सबसे पहले हम इसको बेसिक अप्रोच से करते हैं, उसके बाद इसका रेशियो मेथड करेंगे, रेशियो मेथड के बाद इसका रिलेटिव स्पीड से डायरेक्टली क्वेश्चन बना सकते हैं। अब क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा। अब यहाँ के बाद क्वेश्चन कर रहा है कि उसको क्रॉस कर लिया, एक पार्टिकुलर टाइम के बाद उसको क्या कर लिया, क्रॉस कर लिया। लेकिन क्वेश्चन कह रहा है कि पर्सन can see 2 minute तक ट्रक को देख सकता है। अब सिचुएशन देखो, मान लेते हैं, एक मिनट मैं इरेज कर दूं इसको, अच्छे से टेढ़ा बन गया था। देखो मान लेते हैं कि पर्सन यहाँ से यहाँ तक ट्रक क्रॉस करने के बाद ट्रक मान लो पर्सन भी कुछ दूरी तक चलेगा, पर्सन यहाँ चला और ट्रक कहाँ पहुंच गई, मान लो यहाँ पे, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा, 2 मिनट तक देख रहा था ना, 2 मिनट तक देख रहा था, 2 मिनट तक देख रहा था, उसके बीच इनकी distance कितनी हो गई, 1200 मीटर। यहां तक से यहां तक के बीच कितनी है distance, 1200 मीटर, ठीक है। यहां से ट्रक की बात, मतलब कि ऐसे ट्रक, ऐसे समझ लो कि ये ट्रक है, ठीक है, यहां से यहां तक की distance कितनी है, 1200 मीटर। ध्यान से देखिएगा। अब क्वेश्चन में एक चीज और बता रहा हूं, क्वेश्चन क्या कर रहा है, ध्यान से यहां पे देने वाली चीज है, हाँ, कि 2 मिनट तक दिखाई दे रहा है, यानी कि अगर मैं बात करूं कि 2 मिनट तक कितना distance होगा, तो 6 इंटू distance क्या होता है, speed into time, 6 into 2 मिनट, distance क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम, तो 2 इंटू, अगर मैं करूं, देखो यहाँ पे 1200 मीटर है ना, तो इसको भी मीटर में कर लूँ, पहले इसको किलोमीटर में कर लेता हूँ, तो 2 मिनट है, मिनट को क्या कर लूँ 60, यानी कितना हो गया 10, यानी कितना हो गया 2/10 क्या हो गया किलोमीटर। किलोमीटर को मीटर में करने के लिए क्या करूँ, 1000 से मल्टीप्लाई कर दूँ तो कितना हो जाएगा 200 मीटर। यानी यहाँ से यहाँ तक 2 मिनट में पर्सन कितना ट्रेवल किया 200। लेकिन यहाँ से बात करें ट्रक कितना कर दिया 1400 distance मूव कर दिया, 1200 और 200 1400, यानी यहाँ से ही क्रॉस कर रहे थे ना, यहाँ से 2 मिनट में पर्सन कितना मूव किया 200 मीटर, लेकिन ट्रक यहाँ से यहाँ फाइनली कितना मूव किया 1400 मीटर। बस क्वेश्चन में यही था। तो क्वेश्चन में कह क्या रहा है, ध्यान से देखो, क्वेश्चन में कह रहा है find the speed of truck, truck की स्पीड ज्ञात करो। स्पीड क्या होता है, truck, speed of truck, VT लिख दिया, स्पीड ऑफ ट्रक। ट्रक की स्पीड कितनी, स्पीड क्या होता है distance, distance ट्रक ने कितना डिस्टेंस मूव किया 1400 मीटर। और टाइम, टाइम कितने, टाइम ध्यान से, यहाँ पे टाइम ही इंपॉर्टेंट है ना, तो टाइम सोचो, टाइम कितने 2 मिनट में, तो 1400 ये क्या है मीटर है, मीटर को मैं किलोमीटर में बदल लूँ तो 1000 से भाग दे दूँ। टाइम क्या होता है, स्पीड क्या होता है, स्पीड होता है distance अपॉन क्या टाइम। तो distance हो गया, ये मीटर था किलोमीटर में बदल लिया। टाइम, टाइम कितना दिया हुआ है, टाइम दिया है 2 मिनट, 2 मिनट को आवर में कर लूँ, लो जी, तो बस ऐसे 2 0 से 2 0 कैंसिल, 1 बाई क्या हो गया 30, 30 ऊपर चला जाएगा, यानी 14 इंटू क्या 30 डिवाइडेड बाई क्या 10, ये कैंसिल, यानी कितना हो गया 42 किलोमीटर पर आवर की क्या है ट्रक की स्पीड है। ये तो रहा आपको बेसिक मेथड, ठीक है, बेसिक मेथड आपको पता चल गया। मेथड 2 अप्लाई कर सकते हो, ये चीज ना करके देखो मेथड 2 कैसे अप्लाई कर सकते हो, वो भी चीज आपको बताता हूँ। मेथड 2 रेशियो मेथड यूज कर सकते हो। रेशियो मेथड क्या है, ध्यान से देखिएगा। रेशियो मेथड क्या है, पर्सन है और ये क्या है ट्रक है। पर्सन कितना distance मूव किया, पर्सन कितना distance मूव किया 200 मीटर, और ट्रक कितना distance मूव कर दिया 1400 मीटर। यानी कि 0 से 0 कैंसिल, कितना हो गया 1:7, 1:7 क्या हो गया distance.
अब देखो टाइमिंग दोनों के लिए सेम है ना, कि 2 मिनट तक ही टाइमिंग सेम है। अब मैंने आपको एक चीज बताया था, स्पीड क्या होता है, देखो distance क्या होता है, distance होता है स्पीड इंटू टाइम। मैंने बताया था कि अगर टाइम क्या हो, कांस्टेंट हो, टाइम अगर सेम हो तो distance किसके प्रोपोर्शनल होता है, स्पीड की। यानी ये जो distance है स्पीड का भी रेशियो कितना हो जाएगा, 1:7। अब क्वेश्चन में ध्यान से देखो, पर्सन की स्पीड कितनी दी हुई है, 6 किलोमीटर पर आवर, कितना गुना है, 6 गुना, तो इधर ट्रेन की भी कितना हो जाएगा, 6 गुना, यानी कितना हो गया 42 किलोमीटर पर आवर क्या हो गई, स्पीड हो गई। तो ये रहा आपको मेथड 2। मेथड 2 अप्लाई करके आसानी से क्वेश्चन बना सकते हो। मेथड 3 आपको बताता हूँ। मेथड 3 क्या है, मेथड 3 देखो सबसे आसान है। मेथड 3 क्या है, सबसे आसान है। रिलेटिव का कॉन्सेप्ट बताता हूँ। रिलेटिव कॉन्सेप्ट देखो, आपको यहां तक पता चल रहा होगा कि दोनों के बीच का रिलेटिव distance कितना है, 1200। रिलेटिव distance कितना है, 1200। लेकिन 1200 ये क्या है, सॉरी फॉर that, कि 1200 वो क्या कर सकता है, देख सकता है ना। 1200 वो क्या कर सकता है, देख सकता है, मीटर तक देख सकता है। ये क्वेश्चन में कह रहा है 1200 मीटर तक देख सकता है। और यही क्या है, रिलेटिव distance. रिलेटिव distance होता क्या है, दोनों का कंपेयर की, दोनों के बीच की तुलना। तो distance होता क्या है, relative distance, speed into time, speed into time. अब ध्यान से देखोगे स्पीड, अब बताओ ये पर्सन है, पर्सन 6 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रहा है, ट्रेन की स्पीड हमें भी है, दोनों एक, क्योंकि पीछे से उसके आ रहा है, यानी दोनों सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं। सेम डायरेक्शन में क्या होता है, स्पीड घट माइनस हो जाता है, यानी v minus 6। क्यों मैं v minus 6 किया हूं यहाँ पे, क्यों मैं v को ही पहले लिया हूं, क्योंकि ऑलरेडी है ट्रक की स्पीड ज्यादा होगी तभी तो इसको क्रॉस करेगी पर्सन को, क्वेश्चन में कह रहा है। इनटू टाइम कितना, कितने टाइम, 2 मिनट, 2 मिनट, 2 मिनट का मतलब क्या, 2 बाई क्या कर लूं, 60 कर लूं, मिनट को आवर में बदल लिया। और रिलेटिव distance कितना है, 1200, क्वेश्चन में दिया हुआ है 1200, तो 1200 मीटर है, मीटर को किलोमीटर में बदलने के लिए 1000 से भाग दे दूं, v minus 6 into क्या, 1 बाई क्या हो गया 30, 2 0 से 2 0 कैंसिल, 1 0 से 1 0 कैंसिल, यानी कि अगर मल्टीप्लाई करूं तो कितना हो गया 12 3 36 is equal to v minus 6, तो v is equal to कितना हो गया 36 प्लस 6, यानी कितना हो गया 42 किलोमीटर पर आवर। और ये क्या हो जाएगा, स्पीड किसकी है, v किसका है, ट्रक की स्पीड है, तो ये बन गया। तो एक डायरेक्टली आप कर सकते थे रिलेटिव के कॉन्सेप्ट से, ठीक है। और ये क्वेश्चन आपको अगेन बताऊं कि प्री एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन भी प्री एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, एसएससी एग्जाम के प्री एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन करा है a person is moving with speed 2 kilometre per hour, a truck with a speed इतना किलोमीटर पर आवर। यानी पहले क्वेश्चन में क्या है, ट्रक की स्पीड नहीं दी हुई थी, इसमें क्या है, ट्रक की स्पीड दी हुई है। Coming behind from the crosses him, पीछे से आते हुए उसको क्रॉस करता है। Due to fog he can see the truck only for 6 minute, 6 minute तक ही देख सकता है। Find the range of eyes of sight of a person in a fog. Question में कह रहा है कि ध्यान से पढ़िएगा, एक व्यक्ति 2 किलोमीटर पर की चाल से चल रहा है, 22 किलोमीटर की प्रति घंटे की चाल से उसके पीछे से एक ट्रक उसे पार करता है। कोहरे के कारण वह ट्रक को केवल 6 मिनट तक देख सकता है। कोहरे में उस व्यक्ति की आंख की दृष्टि की रेंज क्या है? बहुत आसान क्वेश्चन है। पहले हम इसको बेसिक से करेंगे, बेसिक के बाद आपको मेथड 3 डायरेक्टली यूज करेंगे, रिलेटिव का कॉन्सेप्ट। ये पर्सन है, पर्सन किस स्पीड से मूव कर रहा है, 2 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से मूव कर रहा है। ट्रक उसके पीछे से आ रहा है, ट्रक मान लेते हैं इस पॉइंट पे क्या कर रहा है, ट्रक क्रॉस कर रहा है, तो इस पॉइंट पे ट्रक की स्पीड कितनी है, 22 किलोमीटर पर आवर। अब क्या कर रहा है, ट्रक ने क्या कर दिया, ट्रक मान लो कि आगे बढ़ा होगा, चल रहा होगा, ट्रक यहाँ पहुंच गया और पर्सन क्या है, पर्सन भी कुछ देर तक चला होगा, कितना देर तक चला होगा, देखो ध्यान से, 2 इंटू दोनों क्या है, 6 मिनट तक देख सकता है, 2 इंटू 6, 6 मिनट की बात है, मिनट को आवर में बदल लो तो कितना हो गया, 6 बाई 6 1/10 यानी 10 हो गया नीचे, यानी 2/10 यानी कि 0.2 की 0.2 क्या किलोमीटर, यानी पर्सन यहाँ से यहाँ मूव किया कितना, 0.2 किलोमीटर। लेकिन ट्रक कितना मूव किया होगा, ट्रक देखो 22 किलोमीटर की स्पीड से चल रहा है, कितने 6 मिनट ही चल रहा है, 6 मिनट तक ही दिखाई दे रहा है ना, तो ये कितना हो जाएगा, अगर मैं बात करूं 1/10 यानी कि 10 नीचे हो गया, यानी कि 2.2 किलोमीटर, यानी जो ट्रक था, ट्रक ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया, 2.2 किलोमीटर, यहां से यहां तक ये ट्रक था। तो अब बताओ, कह रहा है क्वेश्चन कि जो पर्सन है ना वो कितना देख सकता है, पर्सन कितना देर तक देख सकता है, कितना उसकी आई से कितना दिखाई देगा, सिर्फ इतना ही दिखाई देगा ना। 2.2 किलोमीटर है, 0.2 घटा दें, 2.2 माइनस 0.2 यानी ये डिस्टेंस कितना हो जाएगी, 2 किलोमीटर। यानी 2 किलोमीटर क्या करता है पर्सन फॉग में देख सकता है। ये क्या हो गया आपका आंसर, क्वेश्चन यही पूछ रहा था। मेथड रिलेटिव का कॉन्सेप्ट, मेथड 3 रिलेटिव distance. आपको पता है ना डिस्टेंस ही रिलेटिव ही डिस्टेंस पूछ रहा है ना, दोनों कितना देर तक देख सकता है। रिलेटिव डिस्टेंस क्या होता है, speed into time, speed into time, speed आपको पता है ना दोनों सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो स्पीड क्या हो जाएगी, घट जाएगी, यानी कि 22 माइनस 2 इंटू टाइम कितना लग रहा है, टाइम 6 मिनट तक देख सकते हैं 6, और मिनट को आवर में बदलने के लिए क्या कर दो 60 से भाग, यानी क्या हो गया 20 इंटू 6 बाई 60, 1 0 से 1 0, 2 3 6 और 3 2, यानी कितना हो गया 2 किलोमीटर क्या है उन दोनों के बीच रिलेटिव डिस्टेंस, यानी उस पर्सन क्या कर सकता है, उस ट्रक को देख सकता है। तो इस तरह से भी आपका आंसर क्या हो गया, आ गया। तो ऐसे क्वेश्चन को हम आसानी से कर सकते हैं, कोई क्वेश्चन में दम नहीं है, बस आपको ये देखना है कि क्वेश्चन की लेवल्स क्या है, कॉन्सेप्ट क्या है, और कॉन्सेप्ट यूज करोगे सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये अब क्वेश्चन इसी बेसिस पे आपको क्वेश्चन मेंस में आया, मेंस में थोड़ा सा चेंजिंग किया क्वेश्चन, क्या चेंजिंग किया वो चीज आप ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन क्या कह दिया कि a train crosses a person moving in the same direction. कोई एक ट्रेन है, वो क्या कर रहा है, पर्सन को क्रॉस कर रहा है सेम डायरेक्शन में with a speed 6 kilometre per hour. If person can see the train for 2 minute, if person can see up to 1200, 2 minute तक देख सकता है, और कितना देख सकता है, फॉग की वजह से 1200 मीटर तक देख सकता है। Find the speed of the train, find the speed of the train if length of the train is 300 metre. Question ध्यान से पढ़िएगा, क्वेश्चन क्या करे, एक रेलगाड़ी 6 किलोमीटर पर घंटे की चाल से समान दिशा में चल रहे एक व्यक्ति को पार करता है। ठीक है, एक रेलगाड़ी, क्वेश्चन में यहाँ पे कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए क्योंकि हाँ ठीक है, एक रेलगाड़ी 6 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से समान दिशा में चल रहे एक व्यक्ति को, देखो यहाँ पे क्वेश्चन करा a train crosses a person in the same direction with a speed 6 kilometre per hour. यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन में ध्यान दीजिएगा, ये जो है ना क्वेश्चन में करेक्ट कर लीजिएगा, ये पर्सन की स्पीड है, ठीक है, 6 किलोमीटर की चाल से चल रहे एक व्यक्ति, ठीक है, ठीक है, हिंदी में भी 6 किलोमीटर की चाल से चल रहे एक व्यक्ति, ठीक है, a train crosses a person moving in the same direction with speed, ठीक है, मतलब जो पर्सन की चाल दी हुई है कि कितना 6 किलोमीटर प्रति घंटे से चल रहा है, यदि वह व्यक्ति उस रेलगाड़ी को 2 मिनट तक देख सकता है, यदि वह व्यक्ति कोहरे के कारण केवल 1200 मीटर की ही दूरी देख सकता है तो रेलगाड़ी की चाल ज्ञात करें, यदि रेलगाड़ी की लंबाई क्या है 300 मीटर। इस क्वेश्चन में देखो ध्यान से, इस क्वेश्चन में क्या है, एक एक्स्ट्रा टर्म आया है कि रेलगाड़ी की डिस्टेंस भी दी हुई है। अब तो देखो ऐसे क्वेश्चन में क्या करते हैं हम, सेम वही बेसिक अप्रोच पहले अप्लाई करते हैं। पर्सन किस स्पीड से चल रहा है, 6 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है। दूसरा क्या है, रेलगाड़ी है जिसकी distance भी दी हुई है। ये रेलगाड़ी मान लेते हैं इस पार्टिकुलर पॉइंट पे आके इसकी स्पीड निकालनी है भी। अब क्या है, 2 मिनट तक ध्यान से देखो, रेलगाड़ी यहाँ से फाइनली मान लो कि रेलगाड़ी यहाँ से यहाँ तक पहुंच गई, ठीक है, रेलगाड़ी यहाँ से यहाँ तक पहुंच गई, लेकिन रेलगाड़ी की distance दी हुई है कितना है, 300 मीटर। और पर्सन मान लो कि यहाँ से यहाँ आ गया होगा, लेकिन कितना तक गया, देखो 2 मिनट तक ही वो क्या कर रहा है, ट्रेन को देख सकता है। तो 2 मिनट तक 6 distance कितना हो जाएगा, speed इंटू टाइम, 2 बाई क्या कर लूँ, 60 कर लूँ, 2 बाई 60, तो ये कितना हो गया, 2 बाई 60 10 हो गया, यानी कि क्या हो गया 2 बाई 10, 2 बाई 10 का मतलब कितना हो गया 0.2, 0.2। अगर 0.2 को किलोमीटर है, अगर इसको मीटर में बदलूं तो कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर लूं 1000 से तो 200 मीटर आ जाएगा। यानी पर्सन यहाँ से यहाँ कितना हो गया, 200 मीटर। यहाँ तक समझ में आ गया कि पर्सन कहाँ तक चला हुआ, 200 मीटर तक चला। और ट्रेन कितना चलेगा, देखो ट्रेन अगर ध्यान से देखिएगा यहाँ तक क्लियर हो गया होगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब फाइनली क्वेश्चन में एक और कह रहा है कि पर्सन कितना देख सकता है, 1200 किलोमीटर तक देख सकता है। यानी पर्सन यहां से यहां तक कितना देख रहा है, 1200 तक ही देख पा रहा है ना, क्योंकि ये तो ट्रेन यहां के बाद क्या हो रही है, ट्रेन की ये तो लेंथ है। यानी पर्सन सिर्फ कितना देख पा रहा है, यहां से यहां तक 1200 किलोमीटर, 1200 मीटर है, तो 1200 मीटर ही देख पाता है। यानी कि जो ट्रेन है, ट्रेन ने कितना distance तय किया टोटल, देखो 1200 और ये 200 और 300, 12 2 14 3 1700। ट्रेन ने कितना distance ट्रेवल किया, 1700 उस 2 मिनट में। तो अब मैं स्पीड निकाल दूं, स्पीड ऑफ ट्रेन क्या होता है, distance, distance ट्रेन ने कितना मूव किया, 1700 मीटर। मीटर को किलोमीटर में बदल दें, चलो मीटर को किलोमीटर में बदल देते हैं, 1000 से भाग कर लिए। distance स्पीड क्या होता है, distance अपॉन टाइम। टाइम कितना दिया हुआ है, टाइम तो वही 2 मिनट ही दिया हुआ है, 2 मिनट इसको 60 से भाग करूं, आवर में कर लूं, 2 0 से 2 0 कैंसिल, यानी 17 इंटू ये क्या हो गया 1/30, 30 ऊपर चला जाएगा और नीचे क्या रह जाएगा 10, कैंसिल, यानी कितना 51 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से क्या कर रहा है, ट्रेन मूव कर रहा है। ये मेंस का क्वेश्चन था, लॉजिक वहीं लगेगा, सिर्फ यहाँ पे कॉन्सेप्ट एक टर्म यहाँ पे ये एक्स्ट्रा दिया हुआ था, ठीक है, कि ऑलरेडी है, ट्रेन की लेंथ भी दी हुई थी। अगर मैं इसको शॉर्ट अप्रोच रिलेटिव स्पीड से करूं तो देखो रिलेटिव स्पीड से कैसे कर सकता हूं इस क्वेश्चन को। रिलेटिव स्पीड जो हम शॉर्ट अप्रोच कर रहे थे, रिलेटिव का कॉन्सेप्ट, रिलेटिव distance कितना है दोनों के बीच, 1200 मीटर, क्योंकि 1200 मीटर ही देख सकता है। और आपको पता है ना रिलेटिव distance क्या होता है, दोनों के कंपेरेबल, तो रिलेटिव distance. अब एक पर्सन चल रहा है 6 से, ट्रेन चल रहा है भी से, तो ऑलरेडी दोनों सेम डायरेक्शन में, तो स्पीड घटेगा, भी माइनस distance क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम, टाइम कितना है 6 मिनट लग रहा है, टाइम सॉरी 2 मिनट लग रहा है, मैं 2 मिनट ले लूँ, टाइम कितना लग रहा है 2 मिनट, तो 2 मिनट को आवर में बदल देता हूँ, 60 से भाग कर लेता हूँ। अब क्वेश्चन में ध्यान से देखिएगा, distance 1200 मीटर तो distance था ही था, ये क्या था रिलेटिव, लेकिन उस ट्रेन की लेंथ भी तो थी 300 मीटर, यानी 300 मीटर और होगा, ऐड करेंगे। क्यों ऐड किए, क्योंकि लेंथ ट्रेन की अभी इससे पहले लेंथ नहीं दी हुई थी, इसमें लेंथ भी दी हुई है, यानी ये तो रिलेटिव distance 1200 था ही था ही, लेकिन ट्रेन का साथ ही साथ क्या था और भी था, ट्रेन का क्या था 300 मीटर की distance थी, ट्रेन का लेंथ भी था, और भी माइनस 6, हमें ट्रेन की स्पीड निकालनी है, 1 बाई क्या हो गया 30, ये कितना हो गया 1500, 1500, ठीक है। अब देखो 1500 मीटर को, मीटर है ना, मीटर को मैं क्या कर लूँ किलोमीटर में बदल लूँ, क्योंकि यहाँ पे आवर है, तो v minus 6 into क्या 1/30, इधर आवर था, 2 0 से 2 0 कैंसिल, 1 0 से 1 0 कैंसिल, यानी क्या हो गया 15 इंटू 3 is equal to क्या v minus 6, 45 is equal to v minus 6, तो v is equal to 45 और प्लस 6 कितना हो गया 51 किलोमीटर पर आवर। आप बेसिक से अप्रोच बना लो या आप रिलेटिव का कॉन्सेप्ट लगा लो, दोनों से क्वेश्चन क्या का आंसर क्या आएगा सेम आएगा। अगर मैं एग्जाम में हूं तो रिलेटिव के कॉन्सेप्ट यूज करूंगा, बेसिक लेकिन आना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट, ये भी मेंस का क्वेश्चन है, देखो मेंस के क्वेश्चन कैसे पूछे हुए, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को, मेंस में पूछा हुआ क्वेश्चन। क्वेश्चन करा कि a train crosses a person moving in the same direction with a speed 4 kilometre per hour. If a person can see the train for 3 minutes, if person can see only for 800 meter due to fog, find the length of the train if speed of the train is 24 kilometre per hour. Same question है, थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट है, बस आपको कॉन्सेप्चुअली स्ट्रांग है तो सारा क्वेश्चन बन जाएगा। पहले हम बेसिक से ही बनाते हैं। पर्सन कितने से मूव कर रहा है, 4 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। ट्रेन जो है एक पार्टिकुलर टाइम, ट्रेन जो है, ट्रेन किस स्पीड से मूव कर रहा है, ट्रेन की स्पीड दी हुई है ना 24 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, उसके पीछे से उसको क्रॉस कर रहा है, बस यही क्वेश्चन कर रहा है, ध्यान से देखिएगा। चलो जी, क्रॉस करने के बाद ट्रेन मान लो कि यहां से यहां पहुंच गया, ट्रेन यहां से यहां पहुंच गया, और ये पर्सन कहां से यहां से यहां पहुंच गया। पर्सन कितना distance ट्रेवल किया 3 मिनट में, क्योंकि 3 मिनट तक ही देख सकता है, तो 4 इंटू 3 और इसको आवर में करूं तो कितना 60, यानी कि 1 बाई कितना हो गया 20, यानी कि कितना हो गया 1/5, यानी 1/5 किलोमीटर हुआ। इसको मीटर में बदलने के लिए क्या करूं, 1000 से क्या कर लूं, भाग कर लूं, 1000 से मल्टीप्लाई कर लूं सॉरी, तो कितना हो गया 200 मीटर। यानी पर्सन ने कितना मूव किया 200 मीटर, 200 मीटर। ट्रेन कितना मूव किया, ट्रेन की बात करूं तो ट्रेन 24 किलोमीटर की स्पीड से चल रहा है पर आवर से, वो भी 3 मिनट तक ही चला, क्योंकि 3 मिनट तक ही देख सकते हैं, देख सकता था, तो 3 मिनट, 3 बाई क्या हो गया 60, यानी कि 1/20, 24 इंटू 1/20, ये किलोमीटर आ गया। किलोमीटर को 1000 से मल्टीप्लाई कर दें मीटर में तो 20 5 100 50 और 24 5 कितना हो गया 120, यानी 1200। यानी ट्रेन ने यहां से यहां तक कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया, 1200। कोई दिक्कत नहीं है। अब ध्यान से देखिएगा, और एक इंफॉर्मेशन दिया हुआ है कि पर्सन जो है 800 मीटर ही देख पाता है, यानी पर्सन यहां से यहां तक कितना देख सकता है, 800 मीटर देख सकता है। यानी अब क्वेश्चन क्या कर रहा है, ट्रेन की लेंथ ज्ञात करो, यानी ये वाला पोर्शन लेंथ ज्ञात करना है। देखो टोटल 1200 है, यहां से यहां तक की बात करूं 200 और ये 800, यानी टोटल यहां से यहां तक 1000 हो गया, तो 1000 हो गया, ये टोटल 1200 है, तो ये कितना हो गया 200। यानी जो ट्रेन की लेंथ थी, क्वेश्चन कर रहा है ना find the length of the train, train की लेंथ कितनी थी 200 मीटर। अगर किलोमीटर में बदलना है, और किलोमीटर में भी अगर कहीं समटाइम्स किलोमीटर में आ जाता है तो अगर किलोमीटर में करना है तो 200 डिवाइडेड बाई 1000 से मल्टीप्लाई कर लो, 2 0 से 2 0, 0.2 किलोमीटर। ये रहा बेसिक अप्रोच। बेसिक अप्रोच से भी आप आसानी से क्वेश्चन को कर लिए। नेक्स्ट हम देखते हैं इसका रिलेटिव कॉन्सेप्ट। रिलेटिव से भी क्वेश्चन को बना सकते हो। देखो रिलेटिव से कैसे बनाओगे क्वेश्चन को, रिलेटिव के कॉन्सेप्ट से। वहीं relative distance, relative distance, relative distance, relative distance कितना है, कितना देख सकता है पर्सन 800, और साथ ही साथ 800 तो देख सकता है। चलो इसको इतना जरूरत ही नहीं है, ध्यान से ऐसे हम कर लेते हैं। रिलेटिव distance, distance होता क्या है, स्पीड इनटू टाइम। पर्सन कितना से चल रहा था 4 से, और ट्रेन कितना से चल रहा है 24 किलोमीटर से। distance क्या था, स्पीड इनटू टाइम, दोनों सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं तो क्या होता है, स्पीड घट जाता है। टाइम कितना 3 मिनट तक देख सकते हैं, 3/60 कर लिया, ये क्या हो गया 1/20, 1/20, और ये कितना हो गया 20, 24 में से 4 गया, यानी कि 20 इंटू 1/20, यानी कितना हो गया 1 किलोमीटर। 1 किलोमीटर का मतलब कितना होता है 1000 मीटर। यानी जो ये distance रिलेटिव distance आया, रिलेटिव distance आया, रिलेटिव distance, रिलेटिव distance कितना आ गया 1000 मीटर। लेकिन रिलेटिव distance जो है ना वो क्या है, देखो ध्यान से देखो, 800 800 टोटल distance कितना आ गया हमारे पास कि टोटल distance रिलेटिव का कॉन्सेप्ट से टोटल distance कितना आ गया कि 1000 मीटर है। 800 पर्सन देख सकता है, 800 देखो मैं बात करता हूं ऐसे कि 1000 ये distance है, 800 पर्सन यहां से यहां तक 800 देख सकता है, 800 मीटर देख सकता है। यानी ये जो रही होगी वो क्या होगी, ट्रेन की लेंथ, यानी ये ट्रेन की लेंथ कितनी बची रह गई 200, यानी 800 प्लस 200 तभी तो 1000 होगा, यानी ये जो रहा होगा वो क्या रहा होगा, ट्रेन की लेंथ। तो ट्रेन की लेंथ कितनी हो गई 200 मीटर। तो इस तरह से ये भी आपको मेंस का क्वेश्चन था। अगर आप लॉजिकल अप्रोच अपनाओगे तो सारे क्वेश्चन, कॉन्सेप्चुअल अप्रोच अपनाओगे तो सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट जरूर करें कि आपको वीडियो से हेल्प मिलती है कि नहीं और मज़ा आता है कि नहीं। सेशन देखने के बाद आपको ये फील होता है कि नहीं कि क्वेश्चन आपसे बन जाएंगे। Thank you, bye bye, मिलते हैं हम नेक्स्ट पार्ट।